आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले SBI और NPCI की एक बड़ी अपडेट के वारे में State Bank of India और NPCI के तरब से एक नया अपडेट आया है जो कि इस वीडियो के माध्या से मैं आपको step by step बताने वाला हूँ इस अपडेट के बाद अब आप यहांसे contact से अपने payment कर सकते हैं क्योंकि आज की डिट में सभी चाहते हैं contact based payment करने के लिए जिसमें आपको उनका contact number डाला है सीधा payment हो जाए याँ आज आपके साथ कोई payment भी कोई problem ना है इसे में सभी लोग चाहते हैं उनका बहुत आसाम तरीके से payment हो जाए तो इसी को मद्दे नजर रखते हो SBI ने एक नया update लेकि आया है जिसमें MPI यहांसे soft पे इसको बोल सकते हैं जिसके माद्यम से बहुत आसाम तरीके से आप कहीं भी किसी को भी किसी भी सौब में आपके किसी payment करना चाहिए तो यहांसे payment कर सकते हैं मैं complete जानकारी इस वीडियो के माद्यम से आपको step by step दूँगा क्या है payment और किस प्रकार आप यहांसे contact based payment कर सकते हैं कैसे आपको इसमें से इसे यूज करना है मैं आपको complete जानकारी देने वाला हूँ तो चलिए जानते हैं यहां से प्रेंट NPCI ने रुपए यहां से soft post के समाधान को सुरू करने के लिए SBI के साथ अपने सम्मत यहां से चुका लिए है नेशनल पेमेंट कोपरेशन आफ इंडियानी प्रेंट NPCI ने ब्यापारियों के लिए रुपए soft post लांच करने के लिए SBI पेमेंट के साथ साज़ेती क्यज़ारी की है यहां से समाधान खुदरा जो भी खुदरा विकरता हैं उनके लिए NFC और समक्ष यहां से स्मार्टपोन में मार्चन पॉइंट आफ सेल इन POS प्रेंट जिसको बोलते हैं पॉइंट आफ सेल टर्मिनोटों में बदलाव कियां से बहुत साज़ छमता है रखती जिसके बज़र से क्या होता अगर वियापारी अपने स्मार्टपोन में एक साधारन टैप और पेमाइक सीम के माद्यम से पांच हजार रुपए तक बहुत आसान तरीके से सुईकार कर सकते हैं तो यहां पर रुपए सौट पे खुदरा विक्रताओं को नाम मात्र की लागत पर प्रभावी सुईक्रिती संड़चना प्रदान करता है जिसमें वेपारी केबल एक यहां से थर्मेटी एप को डाउ पर रुपए सौट केकेंज कार्ड इंट पर मॉबाइल या फिर प्रभी रहता उसे सुरक्षीत और समय कुसल तरीके से उसे बहुत आसान तरीके से कर पाते हैं आप अगर यहां से मोबाइल में यूज कर पाएंगे एप से को इंस्टोल कर लेना है उसके बाद बहुत आसा ब्यापारियों को सक्षम बनाने के लिए डिजिटल इंडिया का पाहल में समर्थन कर रहा है यहां से गोस्विदा की अनुमत की घोसरा कर दी है यहां से ब्यापारियों के वहां से ट्रांजिक्शन कर पाएंगे कांटेक्ट बेस में जिन वेपारियों के स्रेडियों में ब्यापक संख्याता का उन्हें पहुंचती है तो उनमें अन्बोर्डिंग वेपारियों पर भी बिसेस फोकस रहेगा और फॉन फार्में भी उनका फैक्टर में असा पढ़ सकता है NPCI के CEO या जो कि प्रविंड है उन्होंने कहा है कि यह सुनिक्शित करने का हमारा प्रियास है कि देश के विविन जो भोगवले इक्षेता है उनमें NPCI के स्विक्रिति दे दी जाए SM PRINT रुपए जो YAMSOPT देश की लमगन में जोईता है उनको बहुत आसान तरीका फिसे समझ पाएंगे अब इसके बाद चलिए हम जान लेते हैं कि रुपए YAMSOPT ने NPCI ने लांच क्यों क्या गया है और उनका क्या मोटिव है तो यहां SM PRINT SBI और यहां से NPCI ने रुपए YAMSOPT का उद्देश या है कि डिजिटल रुप से ब्यापारियों को POS मसीन अपने स्मार्टफोन को चालू करने में सक्चम बना देगा जिस वह बहुत आसान तरीके से डिजिटल यहां से लेन देन कर पाएंगे उनको डिजिटल तरीके से लेन देन करने में कोई प्राबलम नहीं होगी और यहां से बहुत आसान तरीके से यूज कर पाएंगे तो इस परकार फ्रेंट आप भी SBI सॉप्ट पोस्ट कर यूज करके एक किलिक में 5000 रुपय तक बहुत आसान तरीके से प्राब्त कर पाएंगे जिसमें आपको कॉंट्रेक्ट निया से फैल होने या फिर निया से गलत ट्रंजिक्शन होने की चांसे बहुत कम हो जाते हैं इसे SBI और NPCI ने एक लिए अपडेट लेके आया है जो कि मैंने कम्प्रेट जनकारे इस वीडियो के माध्याम सबको step by step दे दिया हूँ उम्मिद करते हैं ये वीडियो को काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें वीडियो का अपने फ्रेंच से जरू कर दोनों कर लिंक मिल जाता है जितने भी नेने अपडेट हैं मैं टाइम टेलीगरम आपको अपडेट करते हैं मैं जाकर ज़रू जोइन कीजेगा मजब नेने भी नेने तब सब के लिए जैहें टेक क्यार